om shanti. आज दिनांक 29 may 2022 अव्यक्त बाप दादा ने रिवाइज कोर्स 25 फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। आज बाप दादा वरदान में बोले, संपूर्णता की स्थिति द्वारा प्रकृति को आर्डर करने वाले विश्व परिवर्तक भव। आज बाप दादा हम बच्चों को विश्व परिवर्तक भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाप दादा कह रहे हैं, संपूर्णता की स्थिति द्वारा प्रकृति को आर्डर करने वाले विश्व परिवर्तक भव। डिटेल में बाप दादा बोले, जब आप परि-, विश्व परिवर्तक, जब आप विश्व परिवर्तक आत्माएं संगठित रूप में संपन्न संपूर्ण स्थिति में विश्व परिवर्तन का संकल्प करेंगी, तब यह प्रकृति संपूर्ण हलचल की डांस शुरू करेगी। वायु, धरती, समुद्र, जल, इनकी हलचल ही सफाई करेगी। अर्थात बाप दादा कहते कि तुम सब ब्राह्मण आत्माएं जब संगठित रूप से संकल्प करेंगी, तब यह प्रकृति संपूर्ण हलचल का डांस करेगी, क्योंकि प्रकृति ही सफाई का विशेष आधार बनेगी। तो बाप दादा कहते, जब तुम ब्राह्मण आत्माएं संपूर्ण संपन्न बनेंगी, पांच बातों में विशेष संपूर्ण बनकर एक साथ संगठित होकर संकल्प करेंगी, तब प्रकृति हलचल करेगी, अर्थात डांस दिखाएगी, अर्थात हमारे कार्य में साथी सहयोगी बनेगी। वे पांच बातें बाबा कहते, सर्वगुण संपन्न, संपूर्ण निर्विकारी, संपूर्ण अहिंसक, मर्यादा पुरुषोत्तम, सोलह कला संपन्न। पांच बातों पर बाप दादा ने हम बच्चों को अटेंशन खिंचवाया था कि जो बच्चे पांच बातों में संपूर्ण बनेंगे, प्रकृति उनकी दासी बनकर उनके आर्डर अनुसार कार्य करेगी। जो पांच बातें सर्वगुण संपन्न, संपूर्ण निर्विकारी, संपूर्ण अहिंसक, मर्यादा पुरुषोत्तम, सोलह कला संपन्न, जब ब्राह्मण आत्माएं इन बातों में फुल होंगी और फिर संगठित रूप से आर्डर करेंगी, तो प्रकृति साथी सहयोगी बनकर सफाई का कार्य करेगी।
आगे बाप दादा बोले, परंतु यह प्रकृति आपका आर्डर तब मानेगी जब पहले आपके स्वयं के सहयोगी कर्मेंद्रियां, मन बुद्धि संस्कार आपका आर्डर मानेंगे। साथ साथ इतनी पावरफुल तपस्या की ऊंची स्थिति हो जो सबका एक साथ संकल्प हो, परिवर्तन और प्रकृति हाजिर हो जाए। अर्थात बाप दादा कहते कि जो बच्चे संपूर्ण संपन्न बनेंगे पर उनका आर्डर प्रकृति जब मानेगी जब पहले वे स्वराज्य अधिकारी होंगे, अपना राज्य अच्छी तरह से चला रहे होंगे, अपने कर्मचारी जो हैं, कर्मेंद्रियां, ज्ञानेंद्रियां, मन बुद्धि संस्कार और कर्मेंद्रियां फुल आर्डर में कार्य करती हूं, साथी सहयोगी बनकर रहती हूं, कभी भी हलचल ना करती हूं। तो ऐसे ही जो ब्राह्मण बच्चे होंगे जो अभी के स्वराज्य अधिकारी हैं, वे ही प्रकृति से सफाई का कार्य करा सकेंगे, अर्थात परिवर्तन का आर्डर कर सकेंगे, परिवर्तन के निमित्त बन सकेंगे। तो सर्व ब्राह्मण आत्माएं जब संपूर्ण संपन्न बनेंगी, अपनी सीट पर सेट रहेंगी और एक साथ परिवर्तन का संकल्प करेंगी, तो प्रकृति सफाई का कार्य करेगी और जल्द ही विश्व का परिवर्तन हो जाएगा। Slogan में बाप दादा बोले, अपने श्रेष्ठ भाग्य द्वारा सबका भाग्य बनाते सदा भगवान की स्मृति दिलाते रहो। अपने श्रेष्ठ भाग्य द्वारा सबका भाग्य बनाते सदा भगवान की स्मृति दिलाते रहो। अर्थात जिस भगवान को अभी मनुष्य ढूंढ रहे हैं, कण कण में दर दर ठोकरे खा रहे हैं, फिर भी उन्हें भगवान नहीं मिला। तो बाबा कहते तुम ऐसी भाग्यवान आत्माएं हो जिन्हें स्वयं भगवान ने ढूंढा। अब तुम्हारा कर्तव्य है कि सभी मनुष्य आत्माओं को भगवान का परिचय देकर उन्ह, उनका भी भाग्य बनाते चलो। आज बाप दादा ने हम बच्चों को अव्यक्त वाणी में विशेष अटेंशन खिंचवाया। सोच और कार्य में समानता कर, सोच और कार्य में समानता लाना ही परमात्म प्यार निभाना है।
परमात्मा पिता का प्यार उन बच्चों को मिलता है जिनकी सोच और कर्म समान होती है, अर्थात सोच और कर्म समान रखने वाले बच्चे ही परमात्मा प्यार को निभाते हैं। आज बाप दादा अपने स्वराज्य अधिकारी बच्चों को देख हर्षित हो रहे हैं। बाप दादा कह रहे हैं कि जो बच्चे अभी के स्वराज्य अधिकारी हैं वे विश्व राज्य अधिकारी बनेंगे। अपनी ज्ञानेंद्रियां कर्मेंद्रियों का दरबार लगाते हैं, अपने आर्डर अनुसार उनसे कार्य लेते हैं। उनकी कर्मेंद्रियां व ज्ञानेंद्रियां साथी सहयोगी होकर अपने राजा का आर्डर मानती हैं, अपने राजा के अनुसार कार्य करती हैं। वे ही स्वराज्य अधिकारी बच्चे हैं और वे ही विश्व राज्य अधिकारी बच्चे भविष्य में बनेंगे। तो बाबा कहते राज्य कारोबारी 100% आज्ञाकारी, वफादार और एवर रेडी होना चाहिए। तो तुम बच्चों को रोज दरबार लगाना है और यह चेक करना है कि क्या हाल चाल है अपने कर्मचारियों का, क्या वे मेरा आर्डर मानती हैं, मेरा दरबार युक्ति युक्त दरबार है, मेरे सभी कर्मचारी जैसा मैं कहती हूं वैसा करते हैं या पहले करते हैं और फिर सोचते हैं। तो बाबा कहते मन को आर्डर दिया कि व्यर्थ नहीं सोचो, तो सेकंड में फुल स्टॉप, 2 सेकंड भी नहीं लगने चाहिए। इसको ही कहा जाता है युक्ति युक्त दर, दरबार। ऐसे ही स्वराज्य अधिकारी भविष्य के विश्व राज्य अधिकार को प्राप्त करेंगे। बाप दादा कहते अभी के सफल राज्य अधिकारी भविष्य में सफलता का फल विश्व राज्य अधिकार प्राप्त करेंगे। अगर संपूर्ण सफलता नहीं, कभी कैसे कभी कैसे, कभी 100% सफलता, कभी सिर्फ सफलता, 100% सफल नहीं तो ऐसे राज्य अधिकारी आत्मा को विश्व का राज्य तख्त ताज प्राप्त नहीं होता। लेकिन रॉयल फैमिली में आ जाता है। एक है तख्त नसीन, दूसरे हैं तख्त नसीन रॉयल फैमिली। तख्त नसीन अर्थात वर्तमान समय भी डबल तख्त नसीन रहे। डबल तख्त कौन सा?
बाप दादा पूछते डबल तख्त कौन सा? एक है अकाल तख्त, दूसरा है बाप का दिल तख्त। तो अभी जो बच्चे अकाल तख्त और बाप के दिल तख्त पर बैठकर अपना स्वराज्य अच्छी रीति युक्ति युक्त चलाते हैं, वे ही बच्चे भविष्य में भी डबल विश्व तख्त अर्थात विश्व के राज्य अधिकारी बनेंगे, अर्थात पूज्य भी होंगे और विश्व महाराजन भी बनेंगे। आगे बाप दादा बोले, पहले भी सुनाया था ना कि विधि से सिद्धि होती है, कार्य शक्ति की विधि एक है, बाप के बनने की विधि दूसरी है, बाप से वर्षा प्राप्त करने की विधि तीसरी है, प्राप्त किए हुए वर्षे को कार्य में लगाने की विधि, कार्य में लगाने की विधि में अंतर हो जाता है। पॉइंट सबके पास है, एक टॉपिक पर वर्कशॉप करते हो तो कितनी पॉइंट निकलती हैं, तो एक पॉइंट को बुद्धि में रखना, यह है एक विधि, और दूसरा है पॉइंट बन पॉइंट को कार्य में लगाना। पॉइंट रूप भी हो और पॉइंट भी हो, दोनों का बैलेंस हो, यह है नंबर वन विधि से नंबर वन सिद्धि प्राप्त करना। अर्थात पॉइंट का मनन चिंतन कर पॉइंट का स्वरूप बनकर पॉइंट लगाना, उसे कार्य में लगाने वाले बाबा कहते सिद्धि स्वरूप आत्माएं हैं। तो बाप दादा कहते कभी पॉइंट के विस्तार में चले जाते हैं, कभी पॉइंट के रूप में टिक जाते हैं। पॉइंट रूप और पॉइंट साथ साथ चले, कार्य शक्ति को बढ़ाओ, समझा? नंबर वन आना है तो पॉइंट स्वरूप बनना और पॉइंट की सीट पर सेट होकर पॉइंट को कार्य में लगाना, यही विधि से सिद्धि प्राप्त करना है। तो ये थे बाप दादा के महावाक्य। अच्छा, om shanti.